आज की इस क्लास में बात करेंगे हम लोग सोर्स ऑफ डेटा, है ना। तो सोर्स ऑफ डेटा हम लोग पहले डिस्कस कर चुके हैं कि primary source of data होता है और secondary source of data होता है। लेकिन primary डेटा को हम कलेक्शन कैसे करते हैं, उसका मेथड क्या है, और सेकेंडरी सोर्स ऑफ डेटा को हम सेकेंडरी सोर्स ऑफ डेटा को कहाँ से हम प्राप्त करते हैं और कौन-कौन सा कंपोनेंट होता है सेकेंडरी डेटा को और कहाँ से हम कलेक्ट कर सकते हैं। तो इसमें हम सबसे पहला देखते हैं, देखेंगे कलेक्शन ऑफ primary डेटा, है ना, जिसके अंतर्गत इसका मेथड देखेंगे observation method, schedule method, questionnaire method, interview method, information from local correspondent, oral investigation और एफजीडी। वहीं दूसरी तरफ देखेंगे सेकेंडरी कंपोनेंट आता है, तो पहला प्राइवेट डॉक्यूमेंट और दूसरा पब्लिक डॉक्यूमेंट। तो इस केस में हम लोग देखेंगे कि डेटा को हम कैसे कलेक्ट किया किया जाता है, है ना। data collection करने का डिफरेंट टूल्स क्या-क्या होता है। तो प्रीवियस क्लास में हम लोग बात कर चुके थे कि सोर्स ऑफ डेटा कितना प्रकार का होता है। सोर्स ऑफ डेटा जो हमारा पहला क्या था, primary source of data, और दूसरा secondary source of data data. तो primary source of data किसको कहते थे कि जो फर्स्ट हैंड डेटा होता है कि रिसर्चर अपना खुद अपने ऑब्जेक्टिव के लिए अगर डेटा कलेक्ट करता है खुद फील्ड में जाकर, तो उसको हम लोग primary डेटा करते हैं, कहते हैं। और जो सेकेंड हैंड डेटा होता है, हैंड डेटा, उसको हम लोग secondary डेटा कहते हैं। कहने का मतलब पहले से ऑलरेडी कोई अपने पर्पस के लिए डेटा को कलेक्ट किया था और उसका सेकेंड पर्सन को और दूसरा व्यक्ति उस डेटा को यूज करता है और उससे वो एनालिसिस करता है। तो ये व्यक्ति के लिए, दूसरा व्यक्ति के लिए ये डेटा हमारा क्या हो जाएगा, secondary डेटा। तो इसमें हम लोग सबसे पहला देखेंगे कि primary डेटा को कलेक्ट कैसे किया जाता है, उसका मेथड क्या है। ठीक है, method of collecting primary data, कि primary डेटा को हम लोग कैसे कलेक्ट करते हैं और उसका कौन-कौन सा टेक्निक होता है। तो सबसे पहला टेक्निक जो होता है वो Observation method होता है। Observation method, इस मेथड के अनुसार जो रिसर्चर होता है, रिसर्चर वो खुद जाकर ऑब्जर्व करता है, डायरेक्टली ऑब्जर्व करता है वहाँ पर और वहाँ से डेटा कलेक्ट करता है। यदि कहीं पर एसटी रहते हैं, है ना, जो पूरा उन लोग का नॉर्म्स अलग है, ट्रेडिशन अलग है, कस्टम अलग है और वो समाज से थोड़ा कट के कटा हुआ है, तो इस केस में क्या करेगा जो रिसर्चर होगा वो वहाँ जाकर और खुद ऑब्जर्व करेगा, क्योंकि शायद उसको लैंग्वेज समझ में नहीं आए या फिर उन लोग का एक्टिविटी समझ में नहीं आए, तो इस केस में रिसर्चर डायरेक्ट वहाँ पर जाता है उन लोग एरिया में और वहाँ जाके खुद ऑब्जर्व करता है और अपने हिसाब से डेटा कलेक्ट करता है। तो जिसके अंतर्गत हमारा दो मेथड होता है, एक होता है पार्टिसिपेट मेथड, पार्टिसिपेट, और दूसरा होता है नॉन पार्टिसिपेट, नॉन पार्टिसिपेट। तो पार्टिसिपेट मेथड में क्या होता है कि जो रिसर्चर है, रिसर्चर जो है वो गांव में जाता है, विलेज में, है ना, ये ज़्यादातर यूज होता है ट्राइब सोसाइटी में रिसर्च करने के लिए, ठीक है। तो वो विलेज जाएगा और विलेज में ट्राइब लोग के साथ as a part of family बन जाएगा, पार्ट ऑफ फैमिली, ठीक है। और उन लोग को जो भी रीति रिवाज है, कस्टम है या इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ है, वो सारे इकोनॉमिक इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ और कस्टम ट्रेडिशन को वो फॉलो करता है। साथ ही साथ उसको बताया जाता है गांव वालों के साथ, तो गांव वाले लोग को भी यहाँ पर पता है कि ये रिसर्चर है और हम लोग को ऑब्जर्व कर रहा है, ठीक है। लेकिन वहीं अगर दूसरा नॉन पार्टिसिपेशन का बात करें तो यहाँ पर विलेजर जो है, है ना, या ट्राइब सोसाइटी है, वो उसको नहीं पता है कि हमको कोई ऑब्जर्व कर रहा है, ठीक है। यहाँ पर फैमिली पार्ट नहीं बनता है, बल्कि इनडायरेक्टली ऑब्जर्व करते रहता है, इनडायरेक्टली ऑब्जर्वेशन, ठीक है, कि वहाँ पर जा रहा है, आसपास में घूम रहा है, है ना, किसी भी वेशभूषा में जाकर ये यहाँ पर उनके सारे एक्टिविटीज को ऑब्जर्व कर रहा है, ठीक है। उसी तरह से हम लोग इसका उपयोग हम लोग देखते हैं, जैसे कि कंस्ट्रक्शन वुमेन का, है ना। तो कंस्ट्रक्शन वुमेन से अगर हम कोई पूछने जाएगा तो वो सही सही नहीं बताएगा कि आपके साथ एक्सप्लोटेशन होता है, ट्रांसपोर्टेशन में क्या क्या दिक्कत होता है, घर जाने के बाद क्या दिक्कत होता है, या फिर बेसिकली वर्किंग प्लेस में क्या होता है। तो इस केस में क्या होता है कि कि जो रिसर्चर हो, होगा वो लेबर एज ए लेबर के रूप में वहाँ पर चला जाएगा। तो एक केस होगा कि उन लोग जान रहा है कि ये हम लोग के साथ ऑब्जर्व कर रहा है, लेकिन अगर जान लेगा कि ये ऑब्जर्व कर रहा है तो उन लोग ऑथेंटिक डेटा नहीं प्रोवाइड करता है, इसलिए एज ए लेबर के तौर पे काम करता है और इन लोग के साथ जो भी होता है उस चीज, उस घटना को ये ऑब्जर्व करता है, ठीक है। तो ये हमारा ऑथेंटिक होता है, या इसी को हम लोग अगर ट्राइब सोसाइटी के लिए अगर इसको यूज हो रहा है तो इसी को हम लोग कहते हैं इथनोग्राफी, इथनोग्राफी। तो इसमें देखेंगे कि ये Observation method है वो सूटेबल किन परिस्थिति में होगा, सूटेबिलिटी। तो पहला होगा इसका कि ये लिमिटेड एरिया को ही देख पाएगा, लिमिटेड एरिया, दूसरा, और जब ओरिजिनल डेटा हमको चाहिए, ओरिजिनल डेटा, क्योंकि इस केस में अगर कोई जानबूझ के जाता है बल्कि फॉल्स डेटा मिल सकता है, क्योंकि उसको जान रहा है कि हम गलत कर रहे हैं या फिर जो भी उसके साथ प्रॉब्लम होगा उसको मॉडिफाई करके बताएगा, है ना। तो जब हमको ओरिजिनल डेटा का जरूरत पड़ता है तब हम इस तरह से रिसर्चर अपना कार्य करता है। तीसरा कि जब डेटा को सीक्रेट रखा जाता है, कि सीक्रेट डेटा, क्योंकि ये सारे डॉक्यूमेंट जो होते हैं वो सीक्रेट रखा जाता है, पब्लिकली नहीं किया जाता है कि अगर आप चोर के चोर के बारे में अगर आप रिसर्च कर रहे हैं, वो बोल रहा है कि हम यहाँ यहाँ चोरी किए हैं, ये दुकान को लूटे हैं, और फिर आप जाके पुलिस में कंप्लेन कर दीजिएगा, तो ये रिसर्चर का काम नहीं होता है। इसके डेटा को आपको सीक्रेट रखना होता है, है ना। ऐसे भी हमारा ये एथिक ऑफ रिसर्च का पार्ट होता है कि जो भी रिस्पोंडेंट का इंफॉर्मेशन है वो आपको पर्सनली सीक्रेट रखना होगा, उसको पब्लिकली नहीं किया जाता है, ठीक है। तो इस मेथड का मेरिट क्या क्या है कि इससे ओरिजिनलिटी होता है, ओरिजिनल डेटा हमको प्राप्त होता है, एक्यूरेसी होता है क्योंकि हम खुद रिसर्चर वहाँ पर जाता है, रिलायबल भी होता है, विश्वसनीय, रिलायबल कि वहाँ हम डायरेक्ट किए हैं, किसी के थ्रू हमने किए लिए हैं डेटा। उसके साथ साथ आपका जो पर्पज़ है डेटा का, उसके अलावा अदर इंफॉर्मेशन भी आपको कलेक्ट यहाँ पर हो जाता है। जैसे कि अगर आप इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के बारे में जान रहे हैं तो उसका सोशल सोसाइटी के बारे में भी आप जान जान पाइएगा, उसका कल्चर के बारे में भी जान जान पाते हैं इसमें, ठीक है। और इसमें हमको यूनिफॉर्मेलिटी मिलता है, एक रूपता मिलता है कि जो भी हम डेटा लेंगे सिंगल है, अगर दो तीन रिसर्चर अगर उस चीज़ को ऑब्जर्व करेगा तो डिफरेंट व्यू मिलेगा, है ना। लेकिन आप खुद से ऑब्जर्व कीजिए तो उसमें यूनिफॉर्मिटी होने का ज़्यादा चांस रहता है, ठीक है। लेकिन इसका कुछ डिमेरिट्स भी है, है ना। तो डिमेरिट्स क्या है कि सबसे पहला कि वाइड एरिया को हम कवर नहीं कर सकते हैं इस रिसर्च मेथड से। दूसरा, ये पर्सनल बायस भी हो सकता है, पर्सनल बायस कि आप वहाँ गए, आपको पसंद नहीं आया, जो चीज़ पसंद आया उसके हिसाब से आप लिख दिए, जो चीज़ पसंद नहीं आया उसको हम छोड़ दिए या अपने आधार से मैनिपुलेट कर दिए। और ये बहुत कॉस्टली भी होता है और रिक्सी भी होता है, है ना। और इससे हम लिमिटेड एरिया ही कवर कर सकते हैं, एरिया। नेक्स्ट मेथड जो है वो schedule method है, schedule method.
तो schedule method में क्या होता है कि सबसे पहला यहाँ पर आपको एक सेट ऑफ क्वेश्चन बनाना पड़ता है, सेट ऑफ क्वेश्चन, ठीक है, कि हमको क्या क्या पूछना है, प्री प्लान है ना, pre design, pre design questionnaire भी बोल सकते हैं आप इसको, कि जहाँ पर सेट ऑफ डेटा हो, है ना, और इस सेट ऑफ डेटा को डायरेक्ट इंटरव्यू करके डायरेक्टली खुद रिसर्चर, है ना, खुद रिसर्चर अगर डेटा को कलेक्ट करता है, पूछकर डेटा कलेक्ट करता है, तो उसको हम लोग schedule method कहते हैं। जैसे कि आपने क्वेश्चनर बना लिया और एक हो सकता है कि आप दूसरे से डेटा कलेक्ट करवा सकते हैं या मेल से भेज दे सकते हैं, है ना। तो यहाँ पर वो सारे चीज़ नहीं होगा, बल्कि रिसर्चर खुद वो क्वेश्चनर को लेके जाएगा किसके पास, रिस्पोंडेंट के पास, है ना, रिस्पोंडेंट का उत्तरदाता के पास, और ये खुद उसके साथ इंटरव्यू करेगा और अपने क्वेश्चन के आधार पे उससे सवाल करेगा। तो अगर ये मेथड अपनाया जाता है तो इसी को हम लोग कहते हैं schedule method, जिसमें रिसर्चर खुद रिस्पोंडेंट से इंटरव्यू लेता है और डेटा कलेक्ट करता है। दूसरा होता है questionnaire method, questionnaire method. तो इस केस में हमारा सेट ऑफ क्वेश्चन ही रहेगा ना, सेट ऑफ क्वेश्चन, लेकिन रिस्पोंडेंट यहाँ पर डायरेक्टली डेटा कलेक्ट नहीं करेगा, इंटरव्यू नहीं लेगा, बल्कि इसको खुद रिस्पोंडेंट से ही फिलअप करवाएगा, मतलब भरवाएगा, fill up by respondent, respondent, ठीक है। कि आपने क्वेश्चन दे दिया जिससे करवाना है तो उसको क्वेश्चन दे दिए रिस्पोंडेंट को, तो रिस्पोंडेंट क्या करेगा, सबसे पहला उसको पढ़ेगा, है ना, रीड करेगा, अंडर, उसके बाद समझेगा, उसको अंडरस्टैंड करेगा, और फिर उसको जो टिक लगाना है या फिर जो आंसर देना है वो उसको आंसर देगा, है ना। तो क्वेश्चनर को हम लोग खुद रिस्पोंडेंट से भराते हैं। तो ये या तो आप फेस टू फेस जाके डायरेक्टली दे सकते हैं, या फिर ईमेल के द्वारा भी भेज सकते हैं, या फिर पोस्ट के द्वारा भी भेजा जाता है, या फिर व्हाट्सएप या किसी भी सोशल नेटवर्किंग के द्वारा भेजकर उसे भरवाया जाता है, है ना। तो इस, इस मेथड में डिफिकल्टीज क्या आता है कि अगर रिस्पोंडेंट अनएजुकेटेड है, एजुकेटेड है, तो उसको क्वेश्चन समझ में नहीं आएगा, ना वो पढ़ पाएगा, है ना, ना ही वो उसको प्रॉपर समझ पाएगा, तो आंसर भी हमारा यहाँ पर समझ में नहीं आता है। दूसरा चीज कि इरिटेट हो जाएगा और वो कुछ भी भर सकता है इसमें। तो questionnaire method का कुछ एक अपना होता है।
नेक्स्ट होता है interview method, interview method, ठीक है। तो interview method में क्या होता है, यहाँ फेस टू फेस interview होता है। पहला तो फेस टू फेस interview होगा, है ना, कि जैसे टीवी में देखा जाता है कि अगर किसी का interview लिया जाता है तो पहले से क्वेश्चन सेट भी करके आ सकता है या फिर डायरेक्टली ऑन द स्पॉट भी क्वेश्चन पूछा जाता है, है ना। तो एक तो पहला फेस टू फेस है कि रिस्पोंडेंट, रिस्पोंडेंट और रिसर्चर, रिसर्चर दोनों आमने सामने हैं, ठीक है, कि ये बोल रहा है, रिसर्चर बोल रहा है तो रिस्पोंडेंट उसका जवाब दे रहा है। दूसरा हो सकता है कि टेलीफोन, टेलीफोन के द्वारा, ठीक है, कि टेलीफोनिक भी हम लोग कर सकते हैं या चैट भी हो सकता है। तो टेलीफोन में हम लोग क्या कर रहे हैं, टे-, टेलीफोनिक interview होता है, ठीक है। इसमें बेसिकली आता है हमारा टीवी interview, डायरेक्ट interview जो आता है सो, और टेलीफोनिक interview आता है, है ना। नेक्स्ट जो सोर्स का डेटा होता है, इंफॉर्मेशन फ्रॉम लोकल कॉरेस्पॉन्डेंट, जो ज़्यादातर इसको टीवी वाले यूज करते हैं कि सबका जो संवाददाता होता है, है ना, वो हर जगह पर फैला हुआ रहता है और उससे वो इन्फॉर्मेशन लेता है और टीवी पे न्यूज़ दिखाता है, है ना। इस केस में क्या होता है कि न्यूज़ वाले लोग जो न्यूज़ ब्रो-, ब्रॉडकास्ट करते हैं वो वहाँ पर एरिया में नहीं जाते हैं इन्फॉर्मेशन लेने के लिए, बल्कि उसका जो प्रतिनिधित्व कर रहा है जिस एरिया को, वहाँ से वो इन्फॉर्मेशन भेजता है। तो टीवी वाले यहाँ पर अपना इन्फॉर्मेशन या सूचना न्यूज़ दिखाते हैं। जैसे कि अगर इंडिया में कहीं पर भी आज तक का ले लेते हैं ना, आज तक का क्या है कि वहाँ जो बताता है या न्यूज़ दे रहा है वो तो वो इस एरिया में नहीं जा रहा है। अगर वो झारखंड का कोई न्यूज़ दिखा रहा है तो झारखंड का न्यूज़ कैसे दिखा रहा है, क्योंकि उसका एक प्रतिनिधित्व यहाँ पर है और इस न्यूज़ को या फिर एक्सीडेंट को या इंफॉर्मेशन को कलेक्ट कर रहा है, है ना, और कलेक्ट करके फिर इसको बता रहा है और तब ये लोग यहाँ पर ब्रॉडकास्ट कर रहा है, ब्रॉडकास्टिंग, या इसको हम लोग एंकर कहते हैं, ठीक है। तो ये ज़्यादातर हम लोग प्रयोग करते हैं किसमें, किसमें, टीवी चैनल में, है ना। टीवी चैनल, न्यूज़ चैनल जो भी है उसमें इसका प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट होता है ओरल इन्वेस्टिगेशन, इन्वेस्टिगेशन, है ना। ओरल इन्वेस्टिगेशन में क्या होता है, बेसिकली किसी के मौखिक साक्ष्य को लिया जाता है, है ना। जैसे कि अगर कोर्ट में किसी को गवाही देना है तो वहाँ पर विटनेस जो होता है उसके पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं होता है, अगर क्राइम करते हुए देखा है और वो वहाँ पर जाके कबूल लेता है, एक्सेप्ट कर लेता है या कंडेम कर लेता है, तो उसका मान्य माना जाता है। तो यहाँ पर हम लोग ओरल इन्वेस्टिगेशन के द्वारा भी करते हैं, ठीक है। या फिर इसको हम लोग दूसरा तरह से समझ सकते हैं कि जो उस एरिया के बारे में जान रहा है या फिर जो आपका ऑब्जेक्टिव है या फिर एरिया, जैसे कि अगर आप नेक्सलाइट के बारे में अगर कुछ इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं, उसके बारे में रिसर्च कर रहे हैं, तो आप कहाँ जाइएगा, उन लोग के पास तो नहीं जाइएगा। तो इसके बारे में जो जानकार है, नॉलेजेबल पर्सन है और इसका जो डेटा रखता है या उन लोग के साथ रहता है, तो आप उनसे कांटेक्ट कीजिएगा और वो आपको देगा इन्फॉर्मेशन, है ना। तो वो इन्फॉर्मेशन क्या देगा, ओरल ही देगा, ठीक है। तो इसमें जो एक्सपर्ट होते हैं उसके द्वारा भी यहाँ पर डेटा दिया जाता है या उसके द्वारा इंफॉर्मेशन दिए गए इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करके हम लोग एज ए रिसर्च के रूप में यूज करते हैं, एज ए इंफॉर्मेशन या डेटा के रूप में यूज करते हैं। G D, F G D, focus group discussion, ठीक है। तो ये primary डेटा का रिएबिलिटी है ना, उसका ओरिजिनलिटी को चेक करने के लिए ये मेथड को अपनाया जाता है, है ना। जैसे कि अगर आप किसी गांव में गए हैं, विलेज में, और आप डोमेस्टिक वायलेंस पे रिसर्च कर रहे हैं कि डोमेस्टिक वायलेंस होता है, हस्बैंड अपनी बीवी को मारता है कि नहीं मारता है, है ना। तो इस केस में अगर डायरेक्टली उसके घर में जाके अगर आप पूछिएगा तो अगर उसके हस्बैंड है तो क्या बोलेगा, नहीं नहीं कुछ नहीं होता है। लेकिन इसी चीज़ को क्रॉस चेक करने के लिए आप क्या कर, करते हैं कि गांव के महिला लोग को बैठा देते हैं, है ना। बैठाने के बाद वहां पर इस बात को डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर कोई बच नहीं सकता है, क्योंकि अगर जिसके साथ वायलेंस हुआ है अगर वो अपने हस्बैंड को बचाना चाहेगा तो उसके पड़ोसी उसको बोल देगा, हाँ कल तो आपको मारा था ना हस्बैंड, या फिर ये किया था वो किया था। तो यहाँ पर क्या होता है, क्रॉस चेकिंग, अपना डेटा का क्या हो जाता है, क्रॉस चेकिंग। दूसरा चीज जो कुछ प्रिवेसी होता है, है ना, पर्सनल इंफॉर्मेशन अगर निकालना होता है तो उस केस में हम लोग यहाँ पर एफजीडी का प्रयोग करते हैं डिस्कशन के थ्रू, है ना। तो जो डिस्कशन में सबसे रियलेबल होता है उसी इंफॉर्मेशन को लिया जाता है और जो हम इंडिविजुअली डेटा कलेक्ट किए हैं उसका क्रॉस चेकिंग भी हो जाता है। तो यहाँ पर क्या होता है कि ग्रुप, ग्रुप डिस्कशन होता है, है ना।
कि यहाँ पर इस गांव में जो अगर डोमेस्टिक वायलेंस का ले रहे हैं तो डोमेस्टिक वायलेंस होता है कि नहीं होता है। जहाँ पर यहाँ पर मेल एक्सक्लूडेड होता है, नहीं होता है, तो सिर्फ यहाँ फीमेल होगी, तो फीमेल अपना जो प्रॉब्लम है डोमेस्टिक वायलेंस के के लिए, तो वो सारे चीज़ को यहाँ पर डिस्कस करके बताया जाता है। तब यहाँ पर रिसर्चर को रिसर्चर को रियल फिगर पता चलता है कि वास्तव में हो रहा है कि नहीं हो रहा है, है ना। नेक्स्ट मेथड जो यूज करते हैं, इसमें हम लोग रिक्वेस्ट करते हैं, है ना। फॉर्म भरने के लिए हम लोग क्या करते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं। जैसे कि आपको टीवी द्वारा कमेंट करने के लिए बोला जाता है या सजेशन मांग मांगा जाता है, तो ये भी हमारा एक सजेशन या रिक्वेस्ट जो होता है, ये भी हमारा primary डेटा का एक इम्पोर्टेंट टूल्स होता है। जैसे कि अगर आजकल सोशल मीडिया का यूज करते हैं तो वहाँ पर कमेंट बोला जाता है, कमेंट करने के लिए, या फिर आपको लाइक या डिसलाइक करने के लिए, है ना। तो ये भी हमारा एक बहुत बड़ा डेटा बन जाता है कि इससे पता चलता है कि किन एज ग्रुप को किस प्रोडक्ट के बारे में पसंद है, ठीक है, कौन सा कंटेंट कितना पसंद हो रहा है, है ना, और किस तरह का पब्लिक डिमांड कर रही है, ठीक है। तो इस तरह का हमारा सोशल मीडिया में ज़्यादातर यूज यूज होता है, है ना, लाइक कमेंट शेयर, ठीक है। तो टीवी वाले भी, भी करते हैं, रेडियो वाले भी करते हैं, ठीक है। तो इसमें ये सारा रिक्वेस्ट वाला फॉर्म आता है आपका। या फिर आप कहीं पर रेस्टोरेंट गए हैं तो उसमें आपको कमेंट भरने के लिए बोला जाता है कि हमारा सर्विस कैसा लगा, ठीक है। तो आपके पास क्या है, ऑप्शनल है, आपको मन है तो आप भर सकते हैं, नहीं मन है तो नहीं भर सकते हैं, ठीक है। कि अगर आपको सर्विस सर्विस कैसा लगा, गुड है कि बेस्ट है, ठीक है, तो इसके आधार पे आप रैंक कर देते हैं। वहाँ का एम्प्लॉय कैसा लगा, फूड कैसा लगा, तो ये सारे चीज़ वहाँ पर आपको भर भरवाया जाता है। तो इसको हम लोग कमेंट सेक्शन भी बोलते हैं या कमेंट करना भी बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ आपको ज़बरदस्ती किसी से डेटा नहीं कलेक्ट करवाना है, बल्कि आपको रिक्वेस्ट करना है कि आप अपना एक्सपीरियंस यहाँ पर शेयर कीजिए। वहीं अगर सेकेंडरी सोर्स का बात करें, Sources of data, तो ये डेटा हम लोग दो तरह से लेते हैं। पहला को हम लोग बोलते हैं प्राइवेट डॉक्यूमेंट और दूसरा को पब्लिक, ठीक है। तो प्राइवेट में हम लोग क्या देखते हैं कि किसी का डायरी है, है ना, या फिर लेटर किसी को लिखा है, है ना। ज़्यादातर हम लोग हिस्टोरिकल जब रिसर्च करते हैं तो यही सब देखते हैं कि कौन किसको लेटर लिखा था और उस लेटर में क्या है, या फिर डॉक्यूमेंट, है ना, डॉक्यूमेंट कहने का मतलब किसी एग्रीमेंट का है, है ना। तो ये सब चीज़ हम लोग प्राइवेट डॉक्यूमेंट में देखते हैं। तो ज़्यादातर इसमें हम लोग क्या देखते हैं, डायरी देखते हैं या फिर लेटर देखते हैं या फिर कोई एग्रीमेंट पेपर देखते हैं। और किसी का मेमोरी को भी याद किया जाता है या फिर उससे डेटा कलेक्ट किया जाता है। जैसे कि अगर हमको 1940 के बारे में जानना है तो इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, कोई रिकॉर्ड हमको मिलेगा तो जिस रिकॉर्ड को अगर उस समय का हम सिचुएशन को जानना चाहते हैं, है ना, इकोनॉमिक पॉलिटिकल, तो उस समय का जो व्यक्ति अभी जिंदा है तो हम उससे जाके इंटरव्यू लेके उसमें हम डेटा निकाल सकते हैं कि उस समय देश के अंदर क्या चल रहा था, या फिर पार्टिकुलर एरिया में जिस एरिया से बिलोंग करता है वहाँ का इकोनॉमिक स्थिति क्या था, सोशल स्थिति क्या था और रिलीजन स्थिति क्या है। तो जो जिससे मैटर है उससे आप यहाँ पर पूछ सकते हैं। तो ये सेकेंडरी सोर्स ऑफ डेटा में प्राइवेट में ये सारे चीज़ आते हैं। वहीं अगर हम पब्लिक रिकॉर्ड का बात करें तो पब्लिक डॉक्यूमेंट में हमारा सबसे पहला रिकॉर्ड आएगा कि गवर्नमेंट का जो रिकॉर्ड है तो ये पब्लिकली होता है, सबको एक्सेस कर सकता है। दूसरा पब्लिकेशन, पब्लिकेशन जैसे बुलेटिन है या फिर आर्टिकल है, ये सारे चीज़ इसमें आ जाएगा कि आर्टिकल के द्वारा में जो डेटा प्रोवाइड किया गया है उसको यहाँ पर हम यूज कर सकते हैं। रिपोर्ट होती है, रिपोर्ट जो आरबीआई बुलेटिन है, फिर एनएसएसओ का है, सेंसस का है, ये सारे चीज़ यहाँ पर रिपोर्ट के तौर पे हम लोग यूज करते हैं। रिपोर्ट को एज ए डेटा के तौर पे यूज करते हैं। नेक्स्ट होता है बुक। अगर किसी ने बुक लिखा है तो बुक का इंफॉर्मेशन भी हम एज ए डेटा के रूप में यूज कर सकते हैं या फिर रिसर्च के लिए यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट होता है सॉन्ग। ठीक है, क्वालिटेटिव रिसर्च का एक बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट कंपोनेंट है या सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है सॉन्ग, है ना। तो सॉन्ग में क्या होता है कि उस समय की स्थिति को बयां किया जाता है। अगर हम लोकल सॉन्ग देखते हैं या फोक सॉन्ग देखते हैं तो पार्टिकुलर एक मैटर के बारे में वहाँ डिस्क्राइब किया जाता है। ठीक है, तो गाना अगर पुराने गाना आप देखते हैं, सुनते हैं, तो उसमें क्या होता है कि किसी एक कंडीशन या सिचुएशन को एक्सप्रेस किया जाता है, है ना, जो घटना घट रहा था या फिर घट चुका था, ठीक है, तो उसी को एज ए सॉन्ग के रूप में गाया जाता है। जैसे कि अगर आप शादी का बात लेते हैं तो शादी का विदाई का जो क्या स्थिति गुजरता है, नहीं गुजरता है, फैमिली वाले के साथ क्या होता है, या फिर अगर भोजपुरी गाना सुनते हैं तो उसमें माइग्रेशन से रिलेटेड बहुत सारा गाना आपको मिल जाएगा जिसमें ये बयां करता है कि अगर माइग्रेट होता है मेल पर्सन तो फीमेल के साथ क्या-क्या प्रॉब्लम होता है, है ना। तो ये हमारा सॉन्ग भी इम्पोर्टेंट रिसर्च होता है जिसमें हम लोग ज़्यादातर क्वालिटेटिव रिसर्च के बारे में बात करते हैं।
Source of data और कलेक्शन ऑफ डेटा, कि हम primary डेटा और secondary डेटा को किन किन सोर्सों से कलेक्ट कर सकते हैं, है ना। तो यहाँ पर एक चीज़ और हम मेंशन कर दे रहे हैं कि हम लोग पब्लिक का अगर बात करते हैं तो ज़्यादातर हम लोग का एक सेंसस होता है और बहुत सारा वेबसाइट है, वेबसाइट भी आ जाएगा जो हमारा डेमोग्राफी से रिलेटेड डेटा को पब्लिश करता है। उसी तरह से एनएसएसओ है जो एक्सपेंडिचर से रिलेटेड डेटा प्रोवाइड करता है, है ना। उसी तरह से अगर इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ का बात करें तो सीईएसओ है, ठीक है। उसी तरह से यू डाइस है, है ना। तो यू डाइस हमारा primary एजुकेशन और सेकेंडरी एजुकेशन का डेटा प्रोवाइड करता है। फिर उसी तरह से N F H S, N H F S तो नेशनल हेल्थ फैमिली सर्वे जो हमारा हेल्थ से रिलेटेड डेटा को प्रोवाइड करता है, है ना। उसी तरह से अगर बुलेटिन में हम लोग देखें तो सबसे ज़्यादा होता है आरबीआई बुलेटिन, जो मनी सप्लाई या फिर बैलेंस ऑफ पेमेंट के बारे में आपको डेटा प्रोवाइड करता है, वीकली, मंथली और ईयरली भी। तो इस तरह से अगर आप रिसर्च करते हैं तो ये सारे डेटा सोर्स ऑफ डेटा को आपको देखना होगा और आप अपने ऑब्जेक्टिव के आधार पे रिसर्च कर सकते हैं।